गुरुवार सुभे डोडा के ठाटरी इलाके में यात्रियों से भरी एक मेटाडोर सड़क धुरगटना का शिकार हुई जिसमें अब तक दो लोगों की मौत हो चुकी है जबके करीब 40 लोग घाईल बताये जा रहे हैं हमारे समवादाता शहजदा फिरोज की मताबिक घाईलों को बहतर उपचार के लिए जिला अस्पताल डोडा पहुँचाया गया है जहां अधिकतर घाईलों की हालत बहत गंभीर बताई जा रही है जबकि इस बात की भी आशंका जताई जा रही है कि मरने वालों की संख्या मे इजाफा हो सकता है पुलिस वस्थान ये लोगों ने मौके पर पहुँच कर राहत और बचाव कारे शुरू कर दिया है ऐसे में कुछ घाईलों को जम्मू भी शिफ्ट कर दिया गया है इन घाईलों को हेलिकॉप्टर के जरिये जम्मू लाया जा रहा है ताकि इनका तो यह कोई 500-600 फूट जो है नीचे रोल डौन हो है और इसमें आल्मोस्ट सभी जखमी है लेकर ना एक लेड़ी की डेथ हो चुकी है और जो पांच-दस ओर जो है वो थोड़ा सीरी इंजट है तो बाकी का ट्रीटमेंट यहीं होगा जो सीरी इंजट है उनको एरलिफ्ट के जा रहा है एरफोर्स का हेलिकॉप्टर जो लेंड होने वाला है और रेस्क्यूट जो है इमिजटली स्टार्ट हो गया था पहले इनको ठाटरी हॉस्पिटर में लाया गया वहां से प्रीमिरी ट्रीटमेंट करके डोड़ा इमिजटली बेज जा गया एम्बलेंट सामने कि आज तरफ से पोलीज की आर्मी की भी आवनिकाल कर ली थी तो आब इनको जम्मूद शिफ्ट किया जा रहा है जो सीड़ सींजट है तो यह कहां पे हुआ जा रही तो यह फ्राम ठाट्टी ठाट्टी से यह गंदों की तरफ जारी थी और कहारा के मकाम पे हुआ है